अनकम जी लगाता थे दस्कार करते हैं, वो नहीं चाहते थे कि इस तरह सतर पे आये, बहुत संभिधन्शीम थे, बलकि यह जाने बात करते हुए जो वाटसेप और फेस्बूक की इस दौर में, वो पुस्टाइड और पुराने फोन से चलते थे, तो मुझे उनसे बिल्कुल उल्टे बट्र का कथन यादा था, निरद सी चौधरी ने कि विवे ब्रेटें में अपने देने के बादे में लिखा था, कैंद एल्टे इग्जाम्पल ऑफ दे सर्वाइवल अफ द अन्फिटेस्ट, तो अनकम जी वागई सर्वाइवल अफिटेस्ट के उदाहरन थे, कि इसी अहनकार के साथ नहीं, बलकि अपनी जरूफ्तों को बिल्कुल न्यून्तम रखते हुए, उनके पिता भवानित सर्विश्ट ने कभी कविता में उच्छाला था सवा, कोई है, कोई है, कोई है, जो इक है सके कि उसके उसके जिन्दगी दूद की धोई है, मुझे लग कम लोग, बता नहीं, चादर कोई जसकी तरस रख पाता है या नहीं, लेकिन अनुपम जी रख पाये, ऐसा मुझे लगता है, हम उस पीधी के लोग रहे, जिनके उपर ऐसे वहततों की च्छाया, एक वाधिक च्छाया रही, जिस रच की बात करती थी हैंगी, वो विच हमा कि शाली मानता हूँ कि उनके साथ मेरा वी कॉलम शुटी हुआ था, उसके बात शुक्रवार में, सत्याग्रह में तमाम जब्वों पे ऐसे मौक्य आए, जिब उनकी च्छाया में हम सब छपते रहे, और हमारे साथी पत्रकार सतंत रुमिश्य इत्रफाद से इन तमाम जब किया और उनके पास दोर सारे उसकतिया हैं, सबसे पैसे परमादर्नियां अनपम जी को स्रतांजली और उनके लिए कुछ कहपाने का मौका पाना या मैं अपने को बहुत बोजिल सा मक्सूस कर रहा हूँ अनपम जी ने मुझे बहुत कुछ सिखाया वजब हस्ते खल्टे बाचीत करते दुए अब मैं चोटे चोटे एक्जामपल्स हैं और वो बहुत चोटी चोटी बात में बहुत पड़ा करते दे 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 मेरा बेटा एक बात उनके रूम में गांधी पीस होनने समें परियाव पर उनको कुछ लिखकर दिखा रहा है कि मतलब आप बच्चे का कैसे विखास कर सकते परिंटिंग कैसे कर सकते यह अनपम जी की मतलब जिसको बोलते हैं कलम पकड़कर सिखाना मैंने उनसे सिखा और यहां बहुत लोग ऐसे हैं जो मेरे बहुत आदर्लिये हैं और बहुत स जो सुरू में उनने दो तीन बार लिखा और चोग दिया वो इससे बस्ते थे और जब मैंने तलका जोईन किया था तो उमझे संजे दुबे महां संपादक थे और उनने जिम्मेंदारी दिए तो मैं उनसे लगाता लिखाता था साइच्छे मेरे में एक या दो बार उनका नहीं चपा, उनने कहा कि तुम यह मुझे जो हे चाभूख से पीट-पीट कर लिखाते वरठी लोग ठक जाएगी मेरा पढ़ा-पढ़ा कहती है तरसल वो पिता को जीते थे, पिता की कविता को जीते थे, पिता की जो प्रचुती के प्रती जो गौनी माउक की जो प्रें उसको उन्होंने जिया और आप देखें कि जब उन्जी किताब है आज भी खरेने तराब उसकी पहली ही लाइन है अच्छा अच्छा करते जाना कड़कू किसान से रजा लेका है तो ये लाइन देखें उसकी मैं आज फोड़ा पलट रहा था भावनिवां की कविता देख रहा था तो उनकी कविता है नहीं कि वारत तो मैं उसको पढ़ना चाहता हूं एक कविता और पढ़ूँगा कुछ लिख के सोग कुछ पढ़ के सोग तूस जिस जगह जागा सबेरे उस जगह से बढ़ के सोग जैसा उठा वैसा गिरा जाकर विछोने पर तिप्सल जैसा प्यार या जीवन खिलोने पर बिना समझे बिना भुजे खेलते जाना एक जित को जकड लेकर ठेलते जाना ये जित अन्तुव जी मिलती और वो ताउमर रही और गलत है बेसूद है कुछ रचके सो कुछ गड़के सो तो जिस जगह जागा सबेरे उस जगह से बढ़के सो दिन बर इवास पेड़ पत्ती और पानी की बंद घर के खुले फैले खेट धानी की हवा की बरसाद की हर खुश्क की तर की गुजरती दिन बर रही जो आपकी पर की उस इवारत के सुनरे वर्क से मन मण के सो तो जिस जगह जागा सबरे उस जगह किसे बढ़के सो दिखा सूरज में किरन की कवन से कलम लेकर जो नाम लेकर इसे पुंग्शी में पुकारा सो हवा जो कुछ गा गई बरसा जो बरसी जो इबारत लहर बनकर नदी पर दरसी उस इबारत की अगर्चे सीडियां में चड़के सो तू जिस जगह जागा सबरे उस जगह से बढ़के सूथ। और भी बहुत सारी कविताएं हैं रहाली गाउथी जिसमें जो दर्शन में और गांदी जी का जो दर्शन में उसको उन्होंने ठीक ठीक जिया है। और अभी राखी जीने में सुनाया इस तरह के वाकिए मेरे पास भी बहुत सारे हैं। पहला लेख जो उनका मेरे साथ मेने उनके साथ दाचित करके किया था। वो सहारा समय में एक लेख चापा था चुनाओं में पर्यावन क्यों नहीं बनता नहीं था। यह एक लेख था। वहां से मैंने मसलब उन्होंने मुझे ठोक कर बजाकर थोड़ा दोल सिखाकर पर्यावन क्यों की जो प्रेम था उनको बढ़ाया। और अंत्रम जी मतलstat चोटी चोटी बातों पर एक बार वह मेरे घर और रास्ते में उन्हें एक आजार ही सिक्षान थी। उन्हें गोसे में चाहर देख हलेज है। मैं का हाँ अच्छी अचार भी उन्हेने वहाँ अचार भी अमंजुजी दी हैं उनको भी साय लिया तो इस तरह कि अब मैं एक पार उनके घर या संदिया थी और सुबह सुबह में उनका उनसे बाचीत का देख लिए पहुचा था शुक्रवार के लिए तो वह चाड़ लगा रहे थी घर के बाहर जाड़ लगा रहे थी तो मसल बड़ा हूने का जो उनके अंदर कहीं से कोई तंब नहीं कुछ नहीं घर के काम लिए उटाना पिर एक दिन गार्वियो मैसे ही मैं दोगर मैं पहुचा थी तो उनके अपने हाथ से खुद से पन्ना बहुते हैं सब्सक्षब नहीक आपड़ लगा हूने के पना वना के कि बड़ких हैं अच अचा किसी भी तर बात कर नहीं हो तो वह गांधी पर कूछ बाहर के लिए पाने के लिए मांदी की तक हो उस पर बात कर दीए है overex T commencer कि तो एसी कुछ बात आती तो प्रशांट जी ख राही जी का नाम देते लेकिन उनसे मेरी बात प्लियों पर वो पाहर है उस समय तो मतलब यह नहीं कि मैं ही सब कुछ करूँ वो सामुविकता में जीते ले और उनके किताब में आप जैके हो हमारे प्रयावन वहां सामुविकता है जीते हैं आज भी खरें हैं तरह जीते ले सब्सक्राइब्स हां अजय ब sogenत इक अदमी को क्रेडिट दिया है इपना बड़ा हफे हिंदी में, बहुत रियाः देख Cancer ७ी गटने और उनकी तरव क्रार्विकताव में बहुत चोट चोटा चोटा आदमी जो समाज में चोटे माने जाने चाहने तो उनकी बहुत बादे उसकी जो प्रिकर्ति के साथ, जो उसका निर निव है, उसका नही और उनको बताया। आन्कुरम जी प्रट्रिकार पर भी बात्ता है, विद जो भी तो बहुत ते ये अखार में दरसल, असल, किंदू, तरदू, इतना क्यों रिखते हैं। सिधा सिधा लिखे लिखे लिखें। तो वह कान भी पकड़ते थे। कि आप उनके पास जाते हैं आप उनके बहुत प्रियें। इसका मसल रहे दी, कि आपको वह ऐसे ही छोड़ती। आप उनकी भाषा थी उसमें बहुत विट था, बहुत ब्रेंग और तंज वाली भाषा भी थी। जैसे वो परड़िसें उसमें बात करते थे, राजमिताओं पर बात करते थे, वो नाम नहीं करते थे करिवाद। वो कहते थे आलागे वे भिडों की शफ़कार या फिर नदीलोडों पर बात आती थे, सुरेस परभू का नाम लेते हुए वो कहते थे परभू की मतब दिल्हा, और इस तरह से कुछ तालिय करसे थे, उस सीदा से तालिय करते थे, भुमड़े यह तरह बात कर नी होथी थे, कि ए हमें तर्फिकाइस की तेध हवा, इस तरह से उव बिन्वा में बहुत वाए। दरशायद इस वजह से हम उग ऊब याद कर रहे हिसे हम आढ़े हैं, कि पैर ऊसल्ग सोथा याद कर रहे हैं। और उनका यह समाइन झो में यह समाज screens है वह इस वजह से है वो अपने को नगारते थे, वो कहते थे, सफल्दा की दो सेड़ी चड़ते हो तो चार उताना सी तो, धन्यवार। इस पतंतों को सुनते लिए बात पर मुझे खिया रहता है कि उच्छाथ हम लोगों को बना रहे थे, हमें से बहुत सारे लिगों को पता भी नी चलता था, और वो शायद हमें कुछ ने कुछ देते हमें कुछ जोड़ते जाते थे, एक काम लोने जिस आदमी के साथ सबसे जोड़ी, सुपान जोट है, जो मुझे तहली बात बिले हैं, जो बिवन दे रहे टुक्रा-टुक्रा मुलाखातों में, मुझे लगता है कि उसमें बहुत सारे विचार हैं, लेकिन सब चितरा हैं, सब तितर बितर से, कोई है जो क्या इस बिजली को बांदे का, क्या इस प सुपान ने बहुत बुच्पन के से, उनके साथ जिया हूँ, उस परिवान के साथ जिया है, तो सुपान को अब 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 अज़कर, आप सबी को, ज्यान बीच से ही, कुछ दिनों पहले, अनुपम जी के भाश्यनों और देखों का एक सब्सक्राइए, जिसका शीक्षक है, अच्छे विचारों का अकाल, मैं ऐसे दो विचारों के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ, एक विचार है अज्यान, और दूसका है मुम्मु जी, बहुत पहले से, अनुपम जी से ये सुनता आया हूँ, कि ज्ञान से काम चलता नहीं है, उससे दिगड़ता भी है, और ज्ञान से काम न बीड़े, इसका तरीका अज्यान है, बहुत से लोग, बहुत कुछ सीखने, और बहुत कुछ पाने की फड़बड़ी मिलते हैं, ज्ञान अर्चित करना तो रखभग हमारे युग का मंत्र बन गया है, लेकिन उसी के साथ इस ज्ञान की अपच्छ हमकों चालों रख दिखती हैं, इतने ज्ञान को पचाने की कुवत बहुत ज्यादा लोगों की होती नहीं है, जिनकी होती है, उसके परिणाम क्यानी जीये कहना कटे थी, मुझे लगातार अरुपम जी ने, अज्ञान पर जानकारी जुटाने के लिए, हमेशा कहते रहते थी, इन्होंने एक वैज्ञानी के हमने इग्णोरेंस पर बात की है, जड़ा, जड़ा देखो, उसका अनुवाद हो सकता है क्या, विरोबा ने अज्ञान पर बहुत कुछ कहा रहा है, उसको लिकाला दूबी, कि ये अज्ञान क्या है, ये अज्ञान आपको, आपके संपर लटा हमाँए, आपका राग कहीं भी हो, आप पंचन मेंगाने वाले हूं तो आप पंचन मेंगाएं, लेकिन लोटके अपने और अज्ञान वो अवस्था है जो हम सभी को जोडती हैं। हम सम कही न कहीं किसी न किसी मंच पर, किसी न किसी मंदली में अज्ञानी हैं। बलकि बहुत सी मंदलियों में हम अज्ञानी हैं। लेकिन हम अपने ज्ञान में इतने उलच जाते हैं कि हम अपना सम पुच जाते हैं और जिस घराने का काम उनुपमजी करते थे गाधी का घराना उसमें सम पर लोटना बहुत सुर्थी है और वो सम अग्यान का है जब आप मन में ये माहन लें कि आप अग्यानी हैं तो आप हमेशा जादा लोगों से जो पाएंगे जादा लोगों से आप अपने सहजरूप से अपनी बात कह सकते हैं उनकी बात समय सकते हैं और एक बार ये अज्ञान आप अपना लें, तो फिर आपको वह मूल्य दिखता है, जो असल में अमूल्य है। 1972 में ऐसा मूल्य एक साधारन सर्वोदय कारकत्ता में अनुपम जी को गाधी समाधी पर दिखा। गराम चंडी प्रसाद भड था। और भड़्जी के सहयोगी अनुपम जी 1922 सही होगे। ऐसा ही कुछ उनको वीकागेर की एक यात्रा में दिखा। बहुत ही साधारन सी चीज जिसको दस, बीज, हर कोई कहीं न कहीं देखता होगा। लेकिन उसका मूर ये उन्हें देखता नहीं है। और वो देखता इसलिए नहीं है कि ग्यान का परदा हमारी आँपे पढ़ा रहता है। ग्यान का परदा हमें वह सहज मूर ये देखने से रोकता है, उसे पहचानने से रोकता है, जो हमारी कुछ बहुत सुन्दर चीजों को बनाता है। गुदारण, एक लेख है, आप ये से ज़्यादा तर लोग यहां अरुपन जी को जानते हैं, शायद आपने पढ़ा हो, तकनीक कोई अलग बिशे दी है। या भूकम पर रुकाइक लेख है, जिसमें ये एक सरकारी रपट से उन्हें निकाला, कि उसमें कील कैसे लगाना चाहिए, उसके निर्देश कितने सारे ग्यान के साथ लिखे हुए थे। उसके बाद उनकर एक बाक्य आता है लेख में, कि अब है कोई माई का लाज जो ठीक से कील लगाता है दिवार में। उ रपट नजाने कितने लोगों ने पढ़ी होगी। नजाने कितने लोगों ने उस रपट के बारे में दिखा होगा। लेकिन कील लगाने की यह द्रश्टी किसी अज्यानी को ही दिख सकती है। क्योंकि बाकी सब लोग शायद उसे ज्यान से ही दिख रहते हैं। अज्यानी ही कहीं जादी एक छेत पर जादी लगी हो तो जानने की कोशिच करेगा कि यह क्या है। और फिर जब सामने वाला बताए कि यह कुंड है। तो उसको जट से अपने मन में उतार लेगा। और उसका एक खाका अपने मन में बना लेगा। जिसमें धीरे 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 पच्चियां जाती जाएंगी। धीरे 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 चीज़े दबती रखी और चूंकि अद्रश्य मूल्य उस अज्यानी को दिखते थे तो धीरे धीरे ऐसे भवन तहियार हो जाते जो किसी ग्यान वाले की कतना से भी पढ़े हैं। ऐसा ही एक भवन आज भी खरे हैं तलाब हैं। कब हो गई, कब बन गई, किसी को अंताजा नहीं रहा। ये इतना धीरे धीरे काम करना है। आप मौका मिलेगा भी तो आज भी खरे हैं तलाब का संधर्ब का खंड एक बार ध्यान से दिखिएगा। क्योंकि पढ़्यावरण पर अनेक किताबे निकली हैं। और उनने अनेक संधर्ब दिये जाते हैं। लेकिन वो संधर्ब आपको और कहीं नहीं मिलेगी। क्योंकि वो संधर्ब ऐसी एक फूंजी बताते हैं। जो शायद मैं किसीने इकटी की। और ना उसका मूले किसीने समझा। बहुत साधारन लोग, कोई ट्रक ड्राइवर, कोई लिक्षे वाला। कहीं कुछ बात हुई। क्योंकि अग्यानिक व्यक्ति अपने संधर्ब रहता है। तो वो किसी लिक्षे वाले को भी उसी आँख से देख सकता है। जिस आँख से दूसरे लोग किसी विशेशद्य को देखते हैं। यही बात, यही अज्यान और यही मूल उनकी भाषा में आपको बार-बार देखा। हर जगा आपको उसकी जरत देखी। क्योंकि आखिर ऐसी कितनी हिंदिकी किताबे होगी, जिनका दक्षिन भारत में इतना चर्चा हुए। या जिनको कोई बंगाल का पाठाप पढ़के जिसका अमवा कित करे। इसलिए क्योंकि वो अज्यान सलंता से मिलता नहीं है। अनुपमजी से जब भाषा पर बात होती थी, तो कई बाते थी लेकिन उसमें से एक बार ज्यात करने दायक है यहां पर। बार बार कहते थे कि पैर पर चलना असान का है। फिर लिखते वक्त लोग हाथ पर चलने की कोशिश क्यों करते हैं। और आप आएंगे कि बहुत कम उमर से हम जब लिखना सीखते हैं। तब हमें यह बताया जाता है कि तुम अलग तब दिखोगे जब तुम कुछ करतव करके दिखाऊगे। पहर पर तो और कोई चलता है तुम हाथ पर चलके दिखाऊगे। और उसकी गती यह है कि हम ज्यादतर जो पढ़ते हैं। वो हाथ पर चलने की कोशिश के बाद आए धड़ाउं की आवाज की गुण दिखाऊगे। बहुत कम चीज चान कर, दीरे दीरे चान कर तही आती जाती है। और आज दी है कि अनुपंजी की लिखाई, अगर हम सबको इतनी प्रिय है और वो इतनी सफन हुई है, तो उसमें यह भाव है कि किसी चीज को चान कर, उसमें से ज्यान को निकाल कर, उन मूल्यों को ध्यान में राखकर, जो हम में निकित हैं, लेकिन जिनकी बात हम असानी से करते हैं, उन मूल्यों को सामे राखके प्रिया जाए। अब मैंने ही मानता कि अनुपंजी सर्वाइवल अब दा अन्फिटेस्ट को मान बेसे, वो उनकी लिखाई बहुत फिट लिखाई है, आप अगर उसमें से शक्त काटना चाहें, तो बहुत कुछ निकाल नहीं पाएं, उसका देर में इतना पका है कि उसमें कोई ज़्यादा मुटेशन की बुज़ाईश नहीं है। आप रहोंने मितीरे से सुना, आपका पहुत आपाई है। करीने से उस बिंदू पे अंगली रखी है, जो शायद अनुपंजी को समझने की कुछी साबित को सिक्ती है। काई कैसे खुल जाती है उनके सामने। जो हमारे लिए स्टिटिस्ट है। लगता है कि जो इमेल नहीं कर पाता है और क्या इस दौर जाज़नी है। वो बिल्कुल हमने दौर के शेनल से आगे क्याज़नी थे। बहरहाल उनकी विरासत बहुत बड़ी थी। जिस बॉद्धता के तहंकार को उकर्माट देते हैं। मुझे लगता है कोविल तो इस बात करते हैं कि तुम्झे बहुत बहुता याद आ गई। वह संच्ट से हैं वो समय नहीं लूँगा। मैं असब बहुत क्योंकि खुले नंगे पाऊँच चलता हूँ। मैं असब बहुत क्योंकि फूल की बोदी में पलता हूँ। मैं असब बहुत क्योंकि चीर कर धरती धान तुगाता हूँ। मैं असब बहुत क्योंकि फूल कर दोर से गाता हूँ। आप सब बहुत क्योंकि हवा में उड़ जाते हैं उपर। आप सब ने हैं क्योंकि आग बरसा देते हैं उपर, आप सब ने हैं क्योंकि धान से भरी है आपकी कोट्पी, आप सब ने हैं क्योंकि दोर से पढ़ पाते हैं कोट्पी, आप सब ने हैं क्योंकि आपके कपड़े स्व्यम बने हैं, आप सब ने हैं क्योंकि चबड़े आपके कोन से सने हैं आप बड़े चंतित हैं मेरे पिछड़े पुनके मारे आप सोचते हैं कि सीखता यह भी धंग हमारे मैं उतारना नहीं चाहता जाहिल अजाहिल अपने बाने धोती कुरता बहुत जोर से लिफ्ट आवी हूं याने अनुतुम जी इती सकत भाशा में बात नहीं कर देते हैं उनकी विलासत का एक हिस्ता सब्भाव रहें कांदेश आपिकर्ष्ठाच के लिए तर कुमार प्रिशान मैं उनको आमें अकाल पर तर्ष्टा करने के लिए इतने सारे सब्भाव भी कठा भावा हूं उसको खुशी भी हो रही है और रहुत आशा भी जिन लिए अनकुम जी को मैं बहुत कम जानता हूं मैं तो कोई खास परिजय था उन से नीजी तो को कि कुमत अरन पून्दी के विचारों को भी मैं समझता हूं और शभन की कोशिश करता हूं मेरे अपने जो विचाजना उनके साथ उनका क्या संगती बढ़ती है, इसको भी जानने और पर जानने की मुशिश करता हूँ, इसलिए शायद इहां पुलने का फुर्स अधिसारी रुप्ति मैंने, फिर भी लीला धरी ने कहा कि आपको आना है और मैंने अपनी मुझता में आपे लिया, उसका इसलिया खड़ा हूँ, एक किताब ज्यान पीट ने प्रकाशित किये हैं, अच्छे विचारों का काद, इसकी तरशा करने हम दो यहां बेठे हैं, और आप देखें जिए ध्यान से तो एक किताब की तरशा में से एक व्रती बाहरा है, विचार और विच दोनों के ऐसी एक रूपता बहुत कम है, जहां आप व्रती की तरशा करें, तो विचारों की बाहरा होने लगता है, जैसे इन दोनों के पीज की दूरी नहीं लगे हैं, ऐसी एक उत्ता बड़ी मुश्किल से सरती है जिवारमा, अंपन की ऐसी कई मुश्किलों को साद्वे में लगे रहे हैं, यह तो किताब है, यह अंपन दी के व्याक्षानों का संकल है, मतलू यह कहूँ कि यह किताब लिख्षी नहीं गए है, बोली गए है, तो यहां की एक बड़ी अरीज चीज दिखाई देती है, लिखने और बोलने को एक तरह का बनाता है, जिस तरह मैं बोलता हम, उस तरह को लिख, इताजीरे लिखाता है, यह कं सध गया, और इतना सध गया कि एंदूनों के बीच की दूरी गए है, वो कब बोलना है और कब लिखना है। दोनों करीब करीब एक तरह की रिखाई किती है। सुपान जिसको अग्यान जा रहते हैं, शायद उसकी सामना में से यह बार भी कर सकती है। और एक ऐसे आद्मी को जिसको बोलने वाद इतने दोनों कर इसकी कोई खास पकड़ नहीं है। उसको इस पर बोलना बड़ा मुश्किल्णा है। क्योंकि मैं खुद इन दोनों चीजनों को पर भी साथ दी पाए। तो इसलिए मैं ग्यानपीठ का, जड़ाकीदी का और दिलाजदी का सबका साथवाद करता हूँ। कि उन्होंने इस समेंबर एक ऐसी चीज हमारे सामने रखे हैं। और उस चीज बहुत महतुपूर्ण हो जाती है। क्योंकि उसको लिखने वह लगती हाथ हमारे बीच मही है। तो शायद इसी रूप में वह हमारे बीच है। जासा मान करने इस किताब को देख सबका है। एक बार भी बात में सुसता हूँ कि अनकुम की पर्यावरण विद्थ हैसा लो कहता है। इसा किताब भी कहती है। फिर में सुसता हूँ कि पर्यावरण विद्थो बहुत सारे लोग हैं जिश्में। उनमें अनकुम की अलग क्यों देख जाए। क्योंकि पर्यावरण कोई एक अलग सी चीज़ है। कोई एक समर्स्या है बाहर की जिसको हम करना है। इस तर पर एक लड़ाई चल रही है पर्यावरण को बचाने की। और एक लड़ाई वो भी चल रही है। जो पर्यावरण हम जीते हैं। उस पर्यावरण को संरक्षित और संबद्धित करने की भी एक लड़ाई चल रही है। यह लटाई का एक दूसरा इसतार ही और यह दोनों इस तरों का जो फर्क है वही अनुपमजी के पर्यावल macht में और बाजी पर्यावल inब्लame की लटाई का फरक है ईसमें असी लटाई में आप खुद सिपाही हुई है और खुद Nosy想ने में आप बहाई है रुपू निए पर होटा है तो जब संब्स हुआ अधों के ताने का हैं और विजन को इस होटल में हम एक विश हुआ है तो जब संब्स कर दो आने का वक्त हुआ तो सबसे बड़ी चिंता ईथी कि पर्यावरण बचाने के लिए । परियावरण बचाने का जितना सहीत तरह यार करके लाएं हैं, वो सब उपने कमरों में छोड़कर ने चले हैं। और जब उप सब को निकालकर तो होटल की लॉबी में रखा तो मैं खुद भी आश्यार चेकित लिया। कि परियावरण के वो बचाने की लड़ाई लड़ने के युद्या लोगों में कितने विड़ों को पाटकर दिये चाहती हैं। और इतनी चाहते लाएं तो इस लड़ाई में आप शिपाही भी है और खुद निशाने बने हैं। आप खुद क्या जी रहे हैं। कैसे जी रहे हैं। क्या-क्या गड़ की जीर है। और उन सब का आप इस रड़ाई के साथ कोई लेज बैठता है कि निए बैठता है। इसका दिले इतना करके पर्यावरन में रड़ाई है वो अंपंदी की रड़ाई की निए। ऐसा मैं समझ पाता हूं। तो एक पर्यावरन उभी है जो हमसे अलग भी है और हमारे भीतर भी है। उन अलग और भीतर दोनों के पर्यावरनों के साथ अपना रिष्टा कैसे बनाते हैं वो सुझनी देखाए। एक पर्यावरन शब्दी है एक आवरन है जो हमारे उपर है जिसके भीतर पुनीर है। यह हमको घेरे रुए हैं, यह हमको बचाता है, यह हमको सवाहता है और यह हमको एक नए रोप में फिर हमारे साबनी खळा कर देता है। इसलिए पर्यावरन जो है उसे पहाड़, खेट, नगी जाले ही नहीं है। पर्यावरन चिडियाहात की भादू भी नहीं। यह पूरा जिवन है जो पर्यावरन है। इस पूरे जीवन उसके साथ, हूंपो इसको समझने की ज colour परते हैं उसमें मनुशुबर हें, ठाडै, बिए स alors बुहरतीय जिए बीक Gएえて इस सब्न है और इन सब के साथ आप तो इसके से साथ कौन के शेर्ली को जिसमें तुहारा और इन सारे चीजों का संवर्चन होता हो, वो पर्यावरण है जिसकी चिंता आपको करने जाए है। आप इस किताब को ही अगर रवट कर देखें, तो एक पर्यावरण विज के लिखिये हुए इस किताब में, सबसे पहले आपको भाषा की चिंता नहीं थे, बहला आप भाषा के बाए है। जिस भाषा का भी पर्यावरण से कोई रिष्टा है, ये समझने में काफी सिर सांसन करने की ज़र कोड़े है। लेकिन वो पहली चिंता इस बात की करते हैं कि भाषा का रिष्टा पर्यावरण के साथ क्या है। आप देखेंगे तो शिच्छा की बुन्यादी दिशा क्या है इसके बारे में एक लिखें इसमें। शिच्छा पर्यावरण। सांध हो सांसन की दिवेग की बात है। उस पर एक लिखें इसमें। जीवन मृत्तु के सवालों को टटोलने माजा प्येक लिखें। इसमें नरुता खाटी भी है। और इकले के भी मृत्या है कि टेक्निक जो है वो पर अलग विशह नहीं। इसको कि वो समझने की पुशिश करता है। तब कि मेरा बहुत सारा समय अपने लोग साथियों कोई सम्झाने में जाता रहा है। कि विख्यान और गत्यक्लोजी दो अलग अलग है। मिलाकर के बडा सारा ब्रम पहले करते है। साइंस एक हीज है। साइंस एक हीज है और जिशा ही झाहां वनुरी सामाल को जाने है। और उस जाने के राष्टे को जो तरेख करता है। उसको जो आसाल बनाता है वो टेक्लोड़ी है। हम लोग टेक्लोजी को विधना समझकर पकड़ लेते हैं और फिर उसी साफ करते हैं. तो इसकी भी बात इस खिताब के खिलिप मुझी डेने हैं. इन सब शेना कुछन है है, यह क्य है पूरा परयावरण है। समानि में तौर पर परयावरण के अंदर जिन विश्क्निर का शुमाद नहीं किया जाता है। वो सारी चिंटाएं परयावरण में शामिर्फीन है। एक संदर्व खोचे है वह तुम परियावरण को बचा सकता है और वर परियावरण को समझ सकता है कि इसलिए सबसे जड़ूरी चीजरें वे इस है आखिえー, कि हम सब लोगों के होने का संस्क्रितिक मतलग क्या है हमारे लिखने का, हमारे बोलने का, हमारे काम करने का हमारे कांधी जी का नाम लेने का, मतलब क्या है, एक सांत्कृतिक संदर हुए चिसे कहां आती है, इसकी समझ हम लोग इतनी कर सकेंगे, उतनी शायद उस पर्यावरण में मजद कर सकेंगे, इसकी चिंटा में ये तब किताबें ये ले ले लिखे, एक शब्द है कबन, जिसके सब्सक्राइब करने समझने को तयार ही नहीं है, जो किसी भी नई बात को स्विखार करने समझने को तयार ही नहीं है, तो इस सर का उमर से कोई रिष्टा भी है, इस सर का आप कितने दिन से, कितनी पढ़ाई से, कहां बहुंचे हैं, इस सर रिष्टा भी है, मैं कभी कभी भी कहता हूं कि इसका रिष्टा शाद इससे है, कि आप आज से निराश हो चुके हैं हैं, अगर आज आज से निराश हो अब क्या बनेगा, तो ये बुढ़ेगा सकता है, तो ये कहता है कि हर परस्तिती में कुछ नया रचा जा सकता है, कुछ नया देखा जा सकता है, कुछ नई बात खड़ी के जा सकती है, खतम नहीं रचा है, क्योंकि मनुश्य खतम नहीं हुआ है, वही एक नए पन को पकड़ स जिसको नहीं तरफ समझ सकता है और इसमें अपनी नई गूंटा पूर सकता है। तो फिर्व ब्रयावरन का मतलब उसको कही यह दीखता है कि जिसके गर्वनाल है। मा के साथ हम निकलते हैं जो मा के पास से, तो एक गर्वनाल के साथ उससे चुड़ेट है। मां उसको काटकर हम दूससे अजब करती है और एक दूसरे गर्वनाल के सब्देखर क्यों देती है mayoría इसके बगएर हम दी नहीं सकते हैं यह गर्वनाली जो लिष्ता है हमारे अपने बूरे पर्यावरहुं के साथ जिसकी बहुत सारी बातों की चर्चा मैंने आपको कहने की कुशिश की, इन सब के साथ हमारा क्या निशता है? और इन सब के नहीं होने से हम क्या होते हैं? इसको समझना ही परयावन की ड़ड़ाई है, इसको समझना ही परयावन का शात्रा है. इसलिए काटी दिहीं जा सकती है काट देंगे तो मौठी है दूसरी, दूसरा उसका कोई विका हो नहीं है तो अब जीवन खुजना हो तो दो बातें करनी चाहिए है दो बातें की तरफ हमारा ध्यान जाना चाहिए कि ए गर्वनाल कटनी नहीं चाहिए इसके साथ रहने को और इस गर्वनाल को हम काटने नहीं देंगे इसका निश्य हो तो बेट्री के इस तरफ पर हम इस गर्वनाल को कटने नहीं देंगे इसकी तयारी हर वक्त करनी पड़ती है हर पल करनी पड़ती है ग्यान ग्यान कर्म अकर्म जो भी आपको इसमें प्यूती लाए उसका इस्तंबा की है और अपना रिष्टा इस परियावरिश के साथ बनाये रखी है, जिस संकल्द इसंतर से इस गर्ध नार को काटने की हर कोशिश के सामें शर्ध हों braucht अपनी तयारी और अपनी समाथ की तयारी, इन दोन तयारियों के संदर्द में इस पजयावरण को हम समझेंगे, तो उनको भी काइटना किया हुए जो काम है, और उनका जो बहुत सारा छोड़ा हुआ है, उस सब इतने तरह से मारी समझ में कियाएगा, और हम अपने उसमें इ हासा जो बहुत हम झालाः किया हुआ है